नमस्कार सभी साथियों को। यहाँ पर रेलवे के जो मंत्री हैं उन्होंने लाइव आके यहाँ पर कुछ पहली बार लाइव आके कुछ बोले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या बोले हैं, दस क्वेश्चन है। सीबीटी टू का रिजल्ट, सीबीटी एग्जाम टू कब से शुरू है, ntpc रिवाइज रिजल्ट का क्या रहा था, पूरा कवर करेंगे आज की वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Vikas Kumar, technical player channel में आपका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले तो ये क्वेश्चन उठता है कि ntpc रिवाइज रिजल्ट का क्या होगा, सीबीटी एग्जाम टू कब से शुरू, सीबीटी टू का रिजल्ट और पूरे दस क्वेश्चन कवर करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि छात्रों का कहना है कि 20 गुना कैंडिडेट्स का सिलेक्शन नहीं हुआ, यानी कि 20 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन नहीं हुआ और 20 गुना सिर्फ रोल नंबर रिपीटेड का सिलेक्शन हुआ है। आप मुझे एक बात बताइए कि ए मान लीजिए किसी का नाम यहाँ पर सौरभ है, ठीक है, सौरभ नाम है, ठीक है, और यही सौरभ है, यही लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री में लिया जाए तो यहाँ पर कितनी, यहाँ पर कितनी एक ही नाम की कितनी वैकेंसी इन्होंने रोक ली गई, तीन, ठीक है। जबकि क-, जबकि वैकेंसी के पर काम है, इनको जो भी मिलेगी पोस्ट वो मिलेगी एक ही पोस्ट, ठीक है। तो बाकी की जो दो वैकेंसी बच गई ना, तो वो कहाँ गई, दो वैकेंसी वैसे ही रह गई, ठीक है। क्योंकि अगर थोड़ा भी ध्यान देते हैं ना तो यहाँ पर जो और साथी है वो यहाँ पर उनका नाम आ सकता था, वो भी सेलेक्ट हो सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेवल वन और यहाँ पर एक सरकार है, एक प्रकार का विद्यार्थियों के साथ गेम खेल रही है, ठीक है। तो ये था लेवल वन में, लेवल वन में जो भी यहाँ पर इनका 20 गुना सिर्फ रोल नंबर रिपीटेड का सिलेक्शन हुआ है। इस पर आपकी क्या राय है? तो यहाँ पर रेलवे के मंत्री ने लाइव आके बोल दिया है कि यहाँ पर लेवल वन, लेवल टू, बाकी ये सब एक इनकी सोची समझी एक चाल है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक छात्र को 4-5 बार सेलेक्ट हुआ है तो इसको कितनी सीट देंगी Rrb? सीबीटी टू के बाद एक ही सीट दिया जाएगा, तो फिर कैसे, ठीक है। इसमें ये है कि इन्होंने कहा है कि एक ही छात्र को 4-5 बार सेलेक्ट हुआ, माने एक ही छात्र पर 4-5 बार सेलेक्ट हो गया, ठीक है, इसको कितनी सीट देंगी rrb? अब एक छात्र को, एक छात्र को यहाँ पर 4-4 पोस्ट में यहाँ पर सेलेक्ट किया गया है, repeat to repeat roll number यहाँ पर आ रहे हैं एक ही छात्र के। अब वो क्या यहाँ पर, क्या यहाँ पर सभी को सारी सीट मिल जाएंगी? नहीं, यहाँ पर एक ही सीट मिलेगी, इतना तो हमें भी पता है, ठीक है, एक ही सीट मिलेगी। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पे, यहाँ पर कहा है सीबीटी वन का एग्जाम कॉमन क्यों लिया गया? तो सबसे बड़ा सवाल है सीबीटी वन का एग्जाम कॉमन क्यों लिया गया? सीबीटी वन एक साथ टेन प्लस टू वालों को और ग्रेजुएट को एक साथ क्यों बैठाया गया? तो सिंपल सी बात है, देखो अगर इनको एक साथ बैठाया गया, अगर इनको अलग-अलग बैठाते तो एक तो इनकी कट ऑफ कम जाती, क्या जाती है इनकी, एक तो इनकी कट ऑफ कम जाती, ठीक है। उसके बाद इनका एक और फ़ायदा होता है कि फ़ायदा इनका अब ये हो गया कि इन्होंने मतलब ज़्यादा झंझट किया नहीं कि एक ही बार, एक ही बार में सभी का एग्ज़ाम हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर अलग-अलग बैठाते तो टेन प्लस टू और यहाँ पर ग्रेजुएट जो भी मा-, जो भी दिए हुए हैं उनकी कट ऑफ कम, कम जाती, ठीक है। और यहाँ पर अगला का जो क्वेश्चन है वो ये है, नोटिफिकेशन को हवाला दे रही rrb, मगर नोटिफिकेशन में लिखा था जून 2019 में एग्जाम होगा, इसका क्या? देखिए 2019 में फार्म भरने वाले अब ग्रेजुएट हो जाएं तो ग्रेजुएट काउंट हो, काउंट होंगे या नहीं, rrb क्या कहती है? तो यहाँ पर देखिए एक बच्चे, एक बच्चे को 2-3 लेवल में रखा गया, मतलब एक ही कैंडिडेट को यहाँ पर 2-3 लेवल में रखा गया, ठीक है, जैसे ही rrb ने नोटिस में भी यहाँ पर बताया भी था, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नॉर्मलाइजेशन हुआ कैसे? तो यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन कैसे क्या हुआ? देखिए मान लीजिए आपने जब फॉर्म फिलअप किया 2019 में आपने फॉर्म की फिलअप किया, आपकी एज यहाँ पे, आपकी एज यहाँ पे 21 थी, ठीक है, और यहाँ पर एग्ज़ाम होते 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 आपकी एज यहाँ पर 23 है, ओके, यहाँ पर 23 है, तो क्या ये 23 एज काउंट होगी या फिर 21 काउंट होगी? तो यहाँ पर जो एज है ना, एज, एज यहाँ पर काउंट होने वाली है 21, 21 वाली एज यहाँ पे काउंट होने वाली, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से तो देखा जाए तो यहाँ पर वैसे ही यहाँ पर 21 एज में यहाँ पर दिया हुआ होगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर इनका नॉर्मलाइजेशन हुआ कैसे, तो ऐसे इन्होंने बता दिया है, ठीक है। अब railway चेयरमैन लाइव क्लैरिफिकेशन, अब अगला सवाल क्या पूछ इनसे, सीबीटी टू की प्रक्रिया कब तक करवा ली जाएगी, ज्वाइनिंग कब तक दी जाएगी? तो इन्होंने ये कहा है कि सीबीटी, सीबीटी टू की, सीबीटी, सीबीटी टू की यहाँ पर ये जो परीक्षा है ये है ना, यहाँ 14 फरवरी से यहाँ पर शुरू करवा ली जाएगी, यानी कि 14 से 18 फरवरी, चौदह से चौदह फरवरी से 18 फरवरी तक शुरू की जाएगी। अब बात आती है ज्वाइनिंग की, तो ज्वाइनिंग कब से होगी? तो ज्वाइनिंग इसके बाद ही जाएगी। अभी इनका कहना है कि अभी हम ज्वाइनिंग के बारे में कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। अब अगला सवाल यहाँ पे देखते हैं, सीबीटी टू का रिजल्ट कब तक आएगा? सबसे बड़ा सवाल है ये, सीबीटी, सीबीटी टू का रिजल्ट कब तक आएगा? कब तक आएगा भैया सीबीटी टू का result? Psycho test and typing कब, टेस्ट और टाइपिंग कब, कब, कब क्या होंगे, कब क्या रिजल्ट आएगा, तो वो आप चलिए देख लेते हैं। तो सीबीटी टू का रिजल्ट है ना दोस्तों, यहाँ पर 15 मार्च 2022 को बता रहे हैं। कितने बता रहे हैं? 15 मार्च दो ह-, दो हज़ार बाईस को यहाँ पर सीबीटी टू का रिजल्ट बता रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर साइको टेस्ट के, ये साइको टेस्ट के बारे में बात करें तो साइको टेस्ट, साइको टेस्ट और टाइपिंग ये सब बाद में ही करवाई जाएंगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इन्होंने क्या कहा, जो साइको टेस्ट और टाइपिंग में फेल हो तो क्या दूसरी पोस्ट मिलेंगी? देखिए जो साइको टेस्ट में और टाइपिंग अगर फेल हो जाता है तो उसको क्या दूसरी पोस्ट मिलेगी, उन्होंने ये कहा है। देखिए मान लीजिए अगर एक कैंडिडेट ने यहाँ पर चार लेवल पर अगर अलग अलग एग्जाम दिया, अलग अलग पोस्ट पोस्ट यहाँ पर फॉर्म दी है, और वे मान लीजिए अगर सभी में पास है, ठीक है, और अगर वो टेस्ट में रह जाता है, ठीक है, टेस्ट में रह जाता है, तो उसके जो नीचे वाली जो पोस्ट है ना, उसके जो नीचे वाली जो जो भी पोस्ट होगी जो उनको दे दी जाएगी। और टाइपिंग में ये है, टाइपिंग में इन्होंने ये कहा है कि मान लीजिए अगर कोई भी स्टूडेंट है, अगर उनका टाइपिंग में अगर फेल हो जाता है तो उसके जो नीचे वाला पद जिसमें टाइपिंग नहीं होगी वो पद उसको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये इन्होंने कहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, ntpc cbt 2 में एग्ज़ाम होगा कि नहीं, यानी कि ntpc 2 में एग्ज़ाम होगा कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा ये सवाल है, ntpc cbt 2 में एग्ज़ाम होगा कि नहीं। देखिए यहाँ पर सिंपल सा है कि इन्होंने ये कहा है ntpc cbt 2 में एग्ज़ाम बिल्कुल होगा, लेकिन जहाँ पर एग्ज़ाम एक ही शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा। और आप सभी के लिए फ़ायदे की बात है कि अगर एक शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है तो कोई भी झंझट नहीं होता, ना कोई मतलब एक ही चक्कर में हो जाएगा, किसी भी प्रकार की कोई किसी को परेशानी नहीं होगी। किसी का आज है, किसी का कल है, किसी का मॉर्निंग बेंच में है, किसी का इवनिंग बेंच में है, ठीक है। तो ऐसे आप यहाँ पर इन्होंने बताया था, ओके। तो ये थी ntpc की कुछ यहाँ पर मुख्य बातें जो आज आपको बताना भी ज़रूरी था, ठीक है। चैनल पर बने रहिए, चैनल को करने सब्सक्राइब ऐसे ही अफेक्ट के लिए, और टेलीग्राम पर डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम पर पीडीएफ और आपको पूरी क्लास प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो मिलेंगे आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।